आज हम आपके लिए आलू बैंगन की बिल्कुल ही हट करके और बिल्कुल ही नए तरीके से रेसिपी लेकर के आए हैं। ज़्यादातर बच्चों की शिकायत होती है कि बच्चे बैंगन नहीं खाते हैं, बैंगन को पसंद नहीं करते हैं। तो आज हम बिल्कुल ही अलग तरीका और बिल्कुल ही यूनिक तरीके से आलू बैंगन की रेसिपी बताएँगे। बहुत ही आसान और बहुत ही सिंपल तरीके से इसे बना करके तैयार कर सकते हैं और बच्चे इसे बहुत ही पसंद से और बहुत ही इंजॉय करके इस रेसिपी को खाएँगे। और बहुत ही आसान तरीके से पाँच मिनट में इसे बना करके बच्चों के टिफ़िन में हम दे सकते हैं। हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सबका SUCHITRA RASOI में। इसके लिए हम सबसे पहले एक कढ़ाई लेंगे और आप लोग देख सकते हैं इस कढ़ाई में मैंने कितना कम ऑयल डाला है। सिर्फ तीन से चार चम्मच हम इसमें ऑयल डालेंगे, जो बड़ी वाली चम्मच होती है वो, और इतने ही ऑयल में हम पूरी सब्ज़ी हम बना करके तैयार कर लेंगे। बहुत ही कम ऑयल में इस सब्ज़ी को, बहुत ही कम मसाले में हम सब्ज़ी बना करके, रेसिपी बना करके तैयार करते हैं। तो मैंने चिप्स की शेप में आलू को कट कर लिया है और इसे हम हल्का सा फ्राई कर लेंगे। बहुत ही लाइट वाला जो गोल्डन ब्राउन कलर होता है वो वाला हमें इस आलूओं को कर लेना है, बहुत डार्क कलर नहीं करना है। बस थोड़ी सी शेप चेंज करेंगे, थोड़ा सा बनाने का तरीका चेंज करेंगे और बहुत ही कम मसाले में, बहुत ही कम ऑयल में इस रेसिपी को हम बना करके तैयार करेंगे। बच्चे तो बच्चे, बड़े भी इस रेसिपी को बहुत ही इंजॉय करके और बहुत ही चाव के साथ इंजॉय करेंगे। तो फ्रेंड्स, हमें सब्जियों में, हमें रेसिपियों में बस थोड़ा-थोड़ा कुछ चीज़ों का चेंज करना होता है, उससे ही रेसिपी बिल्कुल के हट करके बन करके तैयार होती है। तो फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हैं मीडियम फ्लेम पर इस तरीके से चलाते हुए मैंने आलूओं को फ्राई कर लिया है। अब इन्हें हम निकाल लेंगे। बहुत ही लाइट कलर का हमें इन्हें हल्का सा भून लेना है, ज़्यादा हमें गोल्डन ब्राउन नहीं करना है। इससे हमारे 40 टू 50 परसेंट आलू पक चुका है। अब इसे हम निकाल लेंगे और आप लोग देख सकते हैं इतने ही कम ऑयल में हमने आलूओं को भी फ्राई कर लिया है और जो हमारा ऑयल बचा हुआ है उसमें मैंने बैंगन लिए हैं, तीन से चार बैंगन लिए हैं करीबन 200 ग्राम के समथिंग। उन्हें हमने छोटे-छोटे पीसेस में कट किया है। तो इन्हें भी हमें मीडियम फ्लेम पर चलाते हुए बहुत ही हल्का सा हमें इन्हें भी फ्राई कर लेना है। बैंगन हमने छोटे-छोटे पीसेस में काटा है तो इस वजह से हमें इसे बहुत ही कम टाइम लगेगा और बहुत ही हल्का सा हमें फ्राई करना है। आप लोग देख सकते हैं इसी तरीके से चलाते हुए हमें बैंगन का कलर चेंज होने तक हमें फ्राई कर लेना है। आप लोग देख सकते हैं बैंगन का कलर चेंज हो चुका है। अब इन्हें हम निकाल लेंगे।
तो फ्रेंड्स, यह वाली रेसिपी हमारी 10 से 15 मिनट में बन कर के तैयार हो जाती है और आप इसे मॉर्निंग में, लंच में, डिनर में आप इसे बना सकते हैं। मॉर्निंग में बना करके बच्चों के टिफ़िन में दे सकते हैं। ये ड्राई सब्ज़ी होती है तो इसे बच्चे बहुत ही इंजॉय और आराम से खाएँगे। आपको कोई शिकायत का मौका नहीं देंगे कि बच्चे आलू बैंगन की सब्ज़ी नहीं खा रहे हैं। जो ऑयल बचा है उसमें हमने एक चम्मच जीरा डाला है, दो खड़ी लाल मिर्च डाली है। खड़ी लाल मिर्च डालने से इसमें तीखापन नहीं आएगा और जो सब्ज़ी का टेक्सचर होता है वो बहुत ही अच्छा आता है। और इस तरीके से मैंने लच्छे वाली प्याज को कट किया है। अब हम इसमें प्याज को ऐड कर देंगे और प्याज को हमें बहुत अच्छे से जो गोल्डन ब्राउन कलर होता है, डार्क वाला गोल्डन ब्राउन कलर, उस टाइम तक हमें प्याज को अच्छे से भून लेना है। जब तक प्याज हमारी अच्छे से भुनेगी नहीं तो प्याज का अच्छा सा फ्लेवर नहीं आएगा। इसके बाद हमने तीन से चार लहसुन की कलियाँ ली हैं, उसे हमने रफली चॉप किया हुआ है। तो इसमें हम लहसुन की कलियों को भी ऐड कर देंगे और इसे हम अच्छे से भून लेंगे। प्याज और लहसुन हमारा अच्छे से भुन जाएगा। अगर आप लोग अदरक का फ्लेवर पसंद करते हैं तो इस टाइम पर आप अदरक को भी हल्का सा कूट करके इसे अच्छे से भून लें। आप लोग देख सकते हैं प्याज हमारी कितने अच्छे से भुन चुकी है। अब इस स्टेज पर हम बेसिक मसाले जो होते हैं वो इस जगह पर हम ऐड करेंगे। छोटी एक चम्मच हमने इसमें धनिया पाउडर डाला है, हाफ़ टी स्पून इसमें हमने हल्दी पाउडर डाला है और हाफ़ टी स्पून हम इसमें लाल मिर्च डालेंगे। आप लाल मिर्च पाउडर अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं, आप जितना तीखा पसंद करते हैं। और इसे चलाने के बाद हाँ ही हम जो दही होती है, ताज़ा जो घर का दही होता है, उसे हम फेंट करके इसमें ऐड कर देंगे। हम मसाले डालने के तुरंत बाद ही हम दही को ऐड करेंगे, वरना हमारे जो मसाले हैं वो जल जाएँगे। तो मसाले हमारे जले ना, इस वजह से हमने तुरंत ही मसालों को इसमें डाल दिया है। आप लोग देख सकते हैं दही हमारा अच्छे से भुन चुका है, मसाला हमारा अच्छे से भुन चुका है और इसमें जो ऑयल है वो अच्छे से सेपरेट हो चुका है। आप लोग देख सकते हैं। अब इस स्टेज पर हमने दो से तीन चम्मच इसमें पानी को ऐड कर दिया है। यही हमें पानी ऐड करना है और इसमें हमें अच्छे से मसालों को भून लेना है। अब इसके आगे हम पानी नहीं ऐड करेंगे और सारी सब्जियों को हम इसी में बना करके तैयार कर लेंगे। आप लोग देख सकते हैं मसाले हमारे भुन चुके हैं, ऑयल पूरा सेपरेट होकर के ऊपर आ चुका है। अगर आपको डर लगता है कि हमारे मसाले जल सकते हैं तो जो हमने दही फिटा हुआ लिया है, फेंटा हुआ दही, तो उस जगह जो दही में ही हम मसालों को ऐड कर लें और फिर उसमें दही को हम छोड़ दें, तो इस तरीके से आपके मसाले नहीं जलेंगे। मसाले हमारे अच्छे से भुन चुके हैं। उसके बाद हमने इसमें टमाटर को रफली चॉप करके टमाटर को डाल दिया है और हमने एक चम्मच जो कश्मीरी लाल मिर्च होती है उसे ऐड किया है ताकि इसका कलर अच्छे से आ जाए। पहले हमने कश्मीरी लाल मिर्च इस वजह से नहीं डाली है क्योंकि वो जल जाती, क्योंकि हमारा जो ऑयल था वो बहुत गर्म था, तो उस जगह पर हमारी कश्मीरी लाल मिर्च थी वो जल जाती है और उसका कलर बिल्कुल भी अच्छा नहीं आता।
सारे मसाले हमारे अच्छे से भुन चुके हैं। उसके बाद हमने जो फ्राई करके सब्जियों को रखा था, आलू को, बैंगन को, तो वो फ्राई किए हुए आलू और बैंगन हम इसमें ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से चला देंगे ताकि जो भी मसाले हैं वो अच्छे से इसमें मिक्स हो जाएं। अब इसे हम फ्लेम को मीडियम कर देंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे पाँच से छः मिनट के लिए कवर करके छोड़ देंगे। और आप लोग देख सकते हैं बिना पानी डाले और पाँच से छः मिनट में हमारी सब्ज़ी कितने अच्छे से पक कर के तैयार हो चुकी है। बिल्कुल अलग अलग आलू हैं, बिल्कुल अलग अलग बैंगन हैं, बिल्कुल भी घुले नहीं हैं। और आप लोग देख सकते हैं आलू हमारा पक चुका है, सब्ज़ी हमारी बन करके तैयार हो चुकी है। तो फ्रेंड्स, हमारी रेसिपी बन करके तैयार है। अब इसे आप लोग सर्व करके एंजॉय कर सकते हैं। अब इसे सर्व कर दें और सर्व करने के बाद इसे ऊपर से गार्निश कर दें। गार्निश करने के लिए आप इसमें ऊपर से पनीर को कद्दूकस कर सकते हैं या फिर आप हरे धनिया डाल करके भी इसे गार्निश कर सकते हैं। और अब आप इसे टिफ़िन में, लंच में, डिनर में बना करके एंजॉय करें और बच्चे और बड़े बहुत ही चाव से इस रेसिपी को पसंद करते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारी सब्ज़ी बन करके तैयार है। एक बार आप भी बनाइएगा और कमेंट करके बताइएगा कैसी बनी ये रेसिपी। और फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को हमारी वीडियो या रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर से प्रेस करें ताकि आपको इसी तरीके से नई नई रेसिपी मिलती रहे। तब तक के लिए थैंक यू.